जब दीवाना के सेट पर सहम गई थी दिव्या भारती, डर के मारे अपनी गाड़ी में ही घंटों बैठी रही एक्ट्रेस। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Hindi movie blockbuster Deewana film के बारे में। वीडियो को फुल वॉच कर लीजिएगा। अगर वीडियो आपको जरा सा पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, ताकि मैं इसी तरीके से नई नई खबरें आप तक पहुंचाती रहूं। दिवंगत एक्ट्रेस दिव्या भारती को कभी दीवाना के प्रोड्यूसर गुड्डू धनोआ ने टाइम को लेकर पंचुअल कहा था। उन्होंने ये भी बताया था दोस्तों कि वो एक बार फिल्म के सेट पर देर से पहुंची थी और इसीलिए वो बहुत डर गई थी। दिव्या भारती अपने समय की सबसे खूबसूरत और टैलेंट एक्ट्रेस में से एक थी। वह उन्नीस सौ बानवे की फिल्म विश्रात्मा से Bollywood में अपनी शुरुआत के साथ फेम के लिए आगे बढ़ी थी। उसी साल उन्होंने back to back box office पर हिट फिल्म सोलह और शबनम और दीवाना दी। दिव्या की बात करें तो दीवाना के प्रोड्यूसर गुड्डू धनोआ ने कभी दिव्या को समय की पाबंद करा दिया था। दोस्तों, उन्होंने खुलासा किया कि उन्होंने एक बार फिल्म की शूटिंग के लिए देर से आने के लिए अपनी कार से उतरने से इनकार कर दिया था। राज कंवर की निर्देशित फिल्म दीवाना एक न्यूली मैरिड कपल की कहानी के इर्द गिर्द घूमती है, जिसके पति को उसके चाचा उसकी संपत्ति हासिल करने के लिए मार देते हैं। उसे मरा हुआ मान लिया जाता है और फिर वो अपनी सास के कहने पर फिर से शादी के बंधन में बंध जाती हैं। जैसे ही नया कपल एक साथ जिंदगी शुरू करता है, मरा हुआ पति वापस लौट आता है। फिल्म में ऋषि कपूर ने मरे हुए पति की भूमिका निभाई थी, वही दिव्या पत्नी थी। फिल्म में शाहरुख खान दूसरे पति बने थे और वही फिल्म उनकी Bollywood डेब्यू थी। दोस्तों, दीवाना के सेट पर काम करने को याद करते हुए गुड्डू ने कहा कि एक बार वह दिव्या का इंतजार कर रहे थे जब वे हिट गाने तेरे दर्द दिल आबाद रहा की शूटिंग कर रही थी। दिव्या के बारे में पूछताछ करने के बाद उन्हें बताया गया कि वह एक घंटे के लिए अपनी कार के अंदर ही थी और शूटिंग के लिए थोड़ी देर से आने के लिए बहुत डरी हुई थी। फ्री प्रेस जर्नल ने गुड्डू के हवाले से कहा, वह तब उतरी जब मैंने उनसे कहा कि हम उनसे नाराज नहीं हैं। उन्होंने और भी कई यादें ताज़ा की। दोस्तों, फिल्म दीवाना में दिव्या भारती की परफॉर्मेंस ने उन्हें फेस ऑफ द ईयर के लिए फिल्म फेयर अवार्ड दिलाया। दूसरी ओर शाहरुख खान ने बेस्ट मेल फेस के लिए अवार्ड अपने नाम किए। अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में अपनी मौत से पहले दिव्या की अंतिम रिलीज फिल्म क्षत्रिय थी। मुंबई में अपने घर की बालकनी से गिरने के बाद सिर में गंभीर चोट लगने से उनकी मौत हो गई थी। उसी साल उनकी फिल्में रंग और शतरंज भी बाद में रिलीज हुई थी। दोस्तों, तो दोस्तों दिव्या भारती की पीछे की स्टोरी फिल्मों की कैसी लगी जरूर कमेंट में बताइएगा। अगर ये वीडियो आपको ज़रा सा पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, ताकि मैं इस तरीके से नई नई खबरें आप तक पहुंचाती रहूं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।